सुन्दरवन के जंगल में टूनी नाम की चिडिया रहा करती थी टूनी के मातापिता लकडिया बेचा करते थे और उसी से अपना गुजर बसर करते थे एक दिन टूनी चिडियां जंगल में खेलने जाती है और तभी जंगल में टूनी की नजर एक जादूगर्नी पर पड़ती है टूनी को देखकर जादूगर्नी सोचती है मुझे काफी दिनों से घर में काम करने के लिए एक नोकरानी की अवसकता थी ये नुकरानी बनने के लिए बिल्कुल सही है इसे अभी पकड़ कर घर लेकर चलती हो उसके बाद जादू गर्नी टूनी चिडियां के पास पहुँच जाती है जादू गर्नी को देख कर टूनी चिडियां डर जाती है और वहां से भागने लगती है तभी जादूगर्णी एक रसी निकाल कर टूनी को बान देती है तभी टूनी जादूगर्णी से कहती है कौन है आप और मुझे ऐसे क्यों बांधा प्लीज मुझे जाने दो मेने आपका क्या बिगाड़ा है अब मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगी आज से तु मेरे घर की नोकरानी बन कर रहेगी और मेरे घर का सारा काम करेगी नहीं नहीं मेरे साथ ऐसा मत करो मेरे माता पिता मुझे खोचते होंगे मैं तो बस यहां खेलने आई थी प्लीज मुझे जाने दो तुम चाहे जितना भी गिड़ गिड़ा लो लेकिन मुझे कोई फर्क नहीं पढ़ने वाला अब चूप चाप चल मेरे साथ उसके बाद जादुगर्नी जबरदस्ती टूनी चिड़ियां को घर ले आती है और फिर जादुगर्नी टूनी चिड़ियां से घर के सारे काम करवाती है बेचारी टूनी सारे दिन घर के काम करके ठक जाती है लेकिन जादुगर्नी को उस पर जरा भी तरस नहीं आता उल्टावो जादुगर्नी टूनी की पिटाई करती है फिर एक दिन टूनी चिड़ियां मौका पाकर वहां से भागने लगती है जादुगर्नी भागते हुए टूनी का पीछा करती है और थोड़े देर में टूनी को पकड़ कर घर ले आती है लगता है मेरे मार का तुझ पर जरा भी असर नहीं पड़ा अब मैं तुझे ऐसी सजा दूंगी की दोबारा तु यहां से भागने का सोचेगी भी नहीं जादुगर्नी टूनी का एक पेर काट देती है और उसे एक जंजीर से बान देती है जादूगर्नी टूनी से कहती है अब तू यहां से भागने की चाहे जितने भी कोशिस कर ले लेकिन तू अब यहां से भाग नहीं पाएगी इस तरह से टूनी चिडियां जादूगर्नी के बस में आ जाती है एक दिन जादूगर्णी टूनी से कहती है सुन रे लड़की मुझे बहुत जोडों की भूक लगी है तू नदी किनारे जा नदी किनारे एक फलो का पेड़ है उस पेड़ पर रोज बहुत सारे पंची आते हैं अब तू जल्दी से जा और मेरे लिए बहुत सारे पंची को प खाऊंगी इतना कहकर एक धनुस पकड़ा देती है उसके बाद टूनी चिडियां पंचियों को पकड़ने के लिए नदी किनारे पहुँच जाती है लेकिन तभी नदी में एक मगरमच टूनी पर हमला कर देता है टूनी अपनी जान बचाने के लिए मगरमच पर बान चलाती ह मगर उन बानों का मगरमच पर कोई असर नहीं होता टूनी वहां से भागने की कोशिस करती है लेकिन एक पर कटे होने की वज़ह से वो उड़ नहीं पाती और जमीन पर गिर जाती है मगरमच जैसे टूनी को खाने के लिए आगे बढ़ता है वहां एक परी पानी में से निक बलती है और मगरमच के उपर एक मसाल फेक देती है मगरमच घबरा कर पानी के अंदर भाग जाता है टूनी का एक पेर कटा हुआ देखकर परी को उस पर तरस आ जाता है टूनी परी को सारी सचाई बताती है परी को बहुत बुरा लगता है परी अपनी जादूई छड़ी स टूनी का पैर ठीक कर देती है और अपनी जादूई सकती से एक जादूई घास का घर बनाती है टूनी ये घर तुम्हारी हर इच्छा को पूरा करेगा तुम्हारी सारी बाते मानेगा जाओ वो जादूगर्णी से हिसाब बराबर कर लो टूनी उस घास वाले घर के अंदर ज टूनी के कहने पर जादूई घास का घर उड़ते हुए जादूगर्नी के पास पहुंच जाता है। पेर काट देती है और जादूगर्नी मर जाती है। इस तरह से जादूगर्नी का अंत हो जाता है। हे जादूई घास का घर मुझे मेरे माता पिता के पास ले चलो वो लोग मुझे ढून रहे होंगे। टूनी अपने माता-पिता के पास पहुच जाती है और सारी बाते अपने माता-पिता को बताती है। टूनी और उसके माता-पिता उस जादूई घर के अंदर खुसी-खुसी रहने लगते हैं। दोस्तों ये स्टोरी पसंद आई हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर देना धन्यवाद। एक दिन रानो चिडियां को किसी जरूरी काम से बाहर जाना पड़ा। प्लीज लेकिन चिंटू चिड़ा तो अपनी हसीन साली के साथ वक्त विताने में बीजी रहता है। उसे रानो चिडियां की कोई चिंता ही नहीं थी। मगर रानो चिडियां किसी ना किसी तरह से घर पहुँच ही जाती है। और घर आने के बाद जब टूनी उसे कहीं नजर नहीं आती है। चिंटू जी के पास जाती हो। सायत उन्हें ही कुछ बता कर गई हो। ऐसा सोचते हुए जब रानो चिडियां चिंटू चिड़े के रूम में जाती है। और वहां का नजारा देखती है तो दंग रह जाती है। अपने पती को टूनी के साथ देखकर रानो चिडियां के तो होसी उड़ जाते हैं और वो जोरों से छिलाती है क्या हो रहा है ये सब रानो तुम गलत समझ रही हो ऐसा कुछ भी नहीं है लेकिन तुम तो कल आने वाली थी न क्यों दिक्कत हो गई क्या मेरे आने से अरे दीदी ये आप कैसी बाते कर रही हो आपका घर है आप कभी भी आ सकते हैं बस अब बहुत हो गई दोनों की बहाने बाजी जो मैंने पूछा उस बात का जवाब दो अरे रानो तुम गलत समझ रही हो तुम जैसा सोच रही हो वैसा बिलकुल नहीं है फिर कैसा है समझाओ मुझे मेरी आखे जो ये सब देख रही है क्या ये जूट है अरे तुम तो राय का पहाड बना रही हो तूनी को विजली कड़कने की अवाद से डर लग रहा था इसी लिए ये यहाँ पर चली आई बस और कोई बात नहीं है हाँ दीदी जीजू बिल्कुल ठीक कह रहे हैं और आप थोड़ा भरोसा रखे जीजू पर मुझको इन पर तो भरोसा है पर तुम पर नहीं ठीक है आप मुझ पर भरोसा मत कीजिये मैं ही यहाँ से चली जाती हूँ अच्छा कहां जाएगी माता पिता तो है नहीं तेरी जिम्मेदारी तो मुझ पर है ना तो तू तो यहीं पर रहेगी ना और कहां जाएगी ये सब होने के बाद रानो चिडियां के दिमाग में सक्का कीड़ा दोड़ने लगता है वो अपने बहन और पती के हर छोटे बड़े हरकतों पर नजर रखती है इस तरह से समय गुजर जाता है और एक दिन रानो चिडियां सोचती है मुझे कुछ तो करना होगा वरना ये दोनों खिचड़ी पकाते रहेंगे और मेरा बसा बसाया घर उजड़ जाएगा ना मिलने पर उसे अवाज मारता है चिंटू की अवाज सुनकर रानो चिडियां आकर कहती है क्या हुआ बताईए मुझे तूनी को तो कुछ जरूरी काम था वो तो सुभा ही चली गई थी मुझे कुछ काम नहीं था बस वो कहीं दिखाय नहीं दे रही थी इसलिए मैंने उसे आवाज दिया क्या आपको कुछ ऐसा काम था जो मेरी बहन ही कर सकती थी मैं नहीं अरे यार तुम फिर सुभा सुभा सुरू हो गई इतना बोलकर चिंटू चिड़ा टूनी चिड़ियां को जंगल में धूनने लग जाता है जगा जगा ढूनने पर भी टूनी चिड़ियां उसे नहीं मिलती है दूसरी तरफ रानो चिड़ियां चिंटू चिड़े का पीछा करती है आज जरा मैं इन दोनों को रंगे हाथ पकड़ लू फिर दोनों को अच्छे से मजा चखाऊंगी टूनी तो कहीं नजर नहीं आ रही है लगता है वो मुझे हमारे अड़े पर मिलेगी चिंटू चिड़ा अपने अड़े पर जाता है टूनी को खोजने और टूनी उसे वहां मिल जाती है अरे जीजू आप यहां कैसे? टूनी तुम बिना बताए घर से ऐसे कैसे आ सकती हो? ये सब रानो चिड़ियां दूर से देख रही होती है रानो चिड़ियां जैसे ही उन दोनों के पास जाने वाली होती है तभी वहां पर लूसी कबूतर आकर टूनी के गले लग जाता है टूनी लूसी कबूतर से कहती है वैसे तुम बहुत जल्दी आ गए यार में कामे फसा हुआ था इसलिए आने में देर हो गई तभी रानो चडियां आकर कहती है ये सब क्या हो रहा है और ये कबूतर कौन है टूनी के गले क्यों लग रहा था दीदी ये लूसी है हम दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं मैं लूसी से आज जीजू को मिलवाने वाली थी जीजू ने ही मेरी मदद करी और आपको गलत फैमी थी कि जीजू और मेरा चक्कर चल रहा है जबकि ऐसा कुछ था भी नहीं मैं आपसे डरती थी इसलिए हमने आपको इस रिलेसंसिप के बारे में नहीं बताया हाँ रानो तूनी बिल्कुल सही कह रही है तूनी मुझसे अकेले में इसलिए मिलती थी ताकि तुम्हें लूसी और तूनी के बारे में पताना चले सारी बाते सुनकर रानों को उसकी गलती का एहसास हो जाता है और वो सभी से माफी मांगती है और रानों चलियां तूनी और लूसी की साधी करवा देती है फिर दोनों अपने अपने पतियों के साथ अपने अपने साधी सुदा जिंदगी में खुश रहने लगती है क्या हुआ बहन तू इतनी उदास क्यों लग रही है आज मेरा जनम दिन है और किसी ने मुझे वीज नहीं किया और ना किसी ने गिफ्ट दिया बताओ क्या चाहिए तुम्हें जनम दिन है आज इसके जनम दिन पर प्लीज लाइक और सबस्क्राइब कर दो धन्यवाद फिर टूनी चिडियां खूब महनत और लगन से अपना घर तैयार करना सुरू कर देती है ऐसे ही दो दिन बीट जाते हैं सभी पक्षियों ने अपने अपने घर बना लिये होते हैं बस सब पक्षियों को अपने अपने घरों में रंग करना था जिससे सभी पक्षियों के घर सुन्दर दिख सके तूनी चिडियां ने भी अपना घर बना लिया था और टोनी चिडियां को भी अपने घर में रंग करना था आज मुझे अपने घर में रंग करना है आज में अपने घर को रंग करके काफी जादा सुन्दर बना दूंगी दूसरी तरप कालू कववा सभी पक्षियों के घर बनते देख कालू कववा को जलन होने लगती है तभी कालू कववा एक योजना बनाता है आज सभी पक्षी अपने अपने घरों में रंग करने वाले हैं और कल चील महराज जंगल के सभी पक्षियों के घर देखने आने वाले हैं मैं बादल भाईया के पास जाऊंगा और उनसे कहूंगा कि वे जंगल में आकर बारिस कर दे ताकि सभी पक्षियों के घरों के रंग खराब हो जाए कल सुभा होते ही मैं अपने घर में रंग कर दूँगा और कल जब चील महराज सभी पक्षियों के घर देखने आएंगे तो सबसे जादा सुन्दर घर मेरा ही दिखेगा क्योंकि बारिस की वजह से पहले ही सभी पक्षियों के घर खराब हो चुके होंगे और कल का इनाम मुझे ही मिलेगा इतना कहकर कालू का हुआ बादलों के पास चला जाता है और इधर सारे पक्षि अपने अपने घरों में सुन्दर सा रंग कर लेते हैं मैंने अपने घर में तो अच्छे से रंग कर लिया है अब यह घर पूरी तरह से तयार हो गया है बस अब चील महराज कल मेरे घर को देखने आएंगे और मुझे ही बिजेता बना देंगे बादल भीया बादल भीया आज आप चल कर हमारे जंगल में बारिस कर दे हमारे जंगल में काफी दिनों से बारिस नहीं हुई है जिसकी वज़ा से हमारे जंगल में काफी जादा समस्या हो गई है इसलिए आप अभी चलकर हमारे जंगल में बारिस कर दें अच्छा ठीक है कालू, मैं अभी थोड़ी देर में आता हूँ, तुम्हारे जंगल ये सुनकर कालू कववा, खुस होकर वहां से चला जाता है कालू कववे के जाते ही, वहां पर बादल का दोस्त आ जाता है तो आज नहीं जा पाऊंगा अरे भाई, वहां तुम कल चले जाना, अभी मेरे साथ चलो अभी आग बुझाना जाता जरूरी है, वरना आग पूरे जंगल में फैल जाएगी फिर दोनों बादल, दूसरे जंगल चले जाते हैं बारिस करने कल बादल तो बारिस करने आया ही नहीं, मेरा तो सारा प्लान चोपट हो गया चलो में अब अपने घर को रंग कर देता हूँ, वैसे भी चील महराज आज दोपहर में सभी पक्षियों के घर देखने आने आने वाले हैं, में अभी जाकर अपने घर को रंग कर देता हूँ कुछ देर में कालू कववा भी अपने घर में रंग कर लेता है और अब कालू कववा का घर भी सुन्दर दिख रहा था चलो भाई, आज मुझे चील महराज के जंगल जाकर बारिस करनी है कुछ ही देर के बाद चील महराज के जंगल में बारिस होना सुरू हो जाती है बाप रे बाप कल तो बारिस हुई नहीं और आज देखो इतनी तेज बारिस हो रही है मैंने अपने घर को अभी रंग किया है मेरा घर तो खराब हो जाएगा कुछ देर बाद बारिस रुक जाती है और कालू कववा का घर खराब हो जाता है चील महराज तोते के घर के बाहर आते हैं और तोते का घर देखते हैं तुमने अपने घर को बहुत अच्छे से सजाया है अब मैं जाकर और भी पक्षियों का घर देखता हूँ इस तरहा से चील महराज जंगल के एक-एक पक्षियों का घर देखते हैं, फिर कालू कववा के घर के बाहर भी जाते हैं, चील महराज को कालू कववा का घर बहुत ही गंदा दिखता है, ये क्या कालू कववा, तुमने अपने घर को रंग नहीं किया, तुम्हारा घर कितना जादा बुरा दिख रहा है, मुझे तुम्हारा घर बिल्कुल भी पसंद नहीं आया, अब बस टूनी चिडियां बची है, अब टूनी चिडियां का घर जाकर देखना है, फिर चील महराज टूनी चिडियां के घर के बाहर आते हैं, और जब टूनी चिडियां का घर देख अंगल में सबसे ज़्यादा सुन्दर घर तुम्हारा ही लगा इसलिए इस साल की बिजेता तुम हो टूनी चिडियां चील महराज टूनी को गन्ने का खेत दे देते हैं और टूनी चिडियां काफी ज़्यादा खुस हो जाती है